दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि बेसन से आप अपने त्वचा पर पड़े हुए दाग धब्बे, झाइयों को और निशान को किस तरह से दूर कर सकते हैं। जो हमारे चेहरे पर काले दाग धब्बे हो जाते हैं, पैचेस हो जाते हैं, डार्क स्पॉट हो जाते हैं, उन्हें हम किस तरह से आसानी से दूर कर सकें। तो दोस्तों, बेसन तो हम सबके किचन में होता है, ज़्यादातर सभी घरों में ये होता है, परंतु आपको शायद इसके फ़ायदों के बारे में नहीं पता होगा कि बेसन जो होता है वह ब्यूटी प्रोडक्ट में कितना ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। हमारे चेहरे पे चमक लाता है। पुराने समय से ही बेसन हल्दी को लगाकर चेहरे की सुंदरता को निखारा जाता था दोस्तों, और आज भी हम बेसन का ही इस्तेमाल करते हैं अपने स्किन को बढ़िया अच्छा शाइनी बनाने के लिए। तो बेसन आपको यहाँ पर लेना है दोस्तों दो चम्मच, और जो बेसन होता है दोस्तों, जब हम बेसन का पैक लगाते हैं तो हमारी स्किन भी टाइट होती है और हमारे चेहरे पर जो झाइयाँ हो जाती हैं वह बिल्कुल ही जड़ से समाप्त हो जाती हैं। ज़्यादातर दोस्तों जो झाइयाँ होती हैं, चेहरे पर जो काले दाग धब्बे पड़ जाते हैं, इनका बहुत कुछ कारण है हार्मोनल इम्बैलेंस। हार्मोन्स लेवल जो हमारा असंतुलित होता है उसके कारण झाइयाँ होने लगती हैं। खासकर 40 और 45 की एज के करीब करीब झाइयाँ हो लेडीज़ में हो ही जाती हैं। जेंट्स में पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम कम देखी जाती है, लेडीज़ में ज़्यादा देखी जाती है। इसके अलावा यदि हम बहुत ज़्यादा धूप में जाते हैं तब भी हमारे चेहरे पर झाइयाँ आने लगती हैं, पिगमेंटेशन दिखने लगता है। इसके अलावा दोस्तों पानी कम पीने से, धूप में जाने से, बहुत ज़्यादा महंगे महंगे ये जो मेकअप के प्रोडक्ट आते हैं दोस्तों, उसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने से भी चेहरे पर झाइयाँ हो जाती हैं। दो चम्मच बेसन लिया है दोस्तों, जो कि झाई को दूर करने में बहुत ही फायदेमंद है। एक चम्मच मैंने गेहूं का आटा डाला है। ये दोनों चीज़ें हमारे घर पर पूरे समय रहती है। तो यहाँ पर मैंने जो बेसन लिया है उसकी क्वांटिटी ज़्यादा ली है, आटे की क्वांटिटी मैंने थोड़ी कम ली है। तो आप ऐसा कह सकते हैं, अगर छोटी चम्मच से ले रहे हैं तो तीन चम्मच बेसन, दो चम्मच आपको गेहूं का आटा लेना है। आप इस पाउडर को बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं ताकि रोज़-रोज़ आपको सारी चीज़ें मिक्स करने की ज़रूरत ना पड़े। अब इसमें आपको डालना है दोस्तों एक चुटकी हल्दी। हल्दी भी हमारे रंग को निखारती है, एंटीसेप्टिक होती है दोस्तों, और झाई को दूर करने में हल्दी बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है। तो बेसन, गेहूं का आटा, हल्दी, इन चीज़ों को मैंने मिक्स कर दिया और एक डिब्बे में मैं इसे स्टोर कर लूँगी ताकि रोज़-रोज़ इसे आपको बनाने की ज़रूरत ना पड़े। जब भी चाहिए आपको, दिन में एक बार आपको इसका पेस्ट लगाना है। आप एक चम्मच इस पाउडर को निकालें दोस्तों, और किस तरह से लगाना है अभी मैं आगे वीडियो में बताऊंगी। तो दोस्तों यदि आपकी ड्राई स्किन है दोस्तों तो आप इसमें मिलाएं दही। यहाँ पर मैंने फ्रीज का ठंडा दही लिया है दोस्तों। दही भी हमारे झाई को दूर करने में, हमारे चेहरे पर जो फोड़े फुंसियों के मुहासे के निशान पड़ जाते हैं वह भी दूर होता है इस रेमेडी से। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच पाउडर लिया है, बाकी पाउडर को मैं एक डब्बे में स्टोर करूँगी और एक चम्मच मैंने बढ़िया अच्छा फ्रीज का ठंडा दही डाल दिया है, क्योंकि गर्मी का मौसम आ गया है दोस्तों तो थोड़ी चेहरे पर ठंडक होना भी बहुत ज़रूरी है। और बाकी जो हमने बेसन, गेहूँ का आटा, हल्दी का ये पाउडर तैयार किया है, इसे एक डब्बे में स्टोर कर रही हूँ। तो दही डालना है दोस्तों, जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है, सूखी स्किन है, उनके लिए दही सबसे अच्छा होता है। और जो ऑयली स्किन है उसके लिए भी अभी मैं आपको बताने वाली हूँ। और इस पैक को आपको अपने चेहरे पर लगाना है जहाँ जहाँ झाइयाँ हैं। वैसे दोस्तों झाइयाँ कहाँ होती हैं? ज़्यादातर हमारे दोनों गाल पर होती है, कई लोगों को माथे पर हो जाती है, फोरहेड पर, कई लोगों को नाक पर हो जाती है, या फिर होठों के चारों तरफ भी झाइयाँ होने लगती हैं और बड़ा ही ख़राब लगता है। खूबसूरत चेहरा हम सबको पसंद आता है, परंतु ये झाइयाँ देखकर ऐसा लगता है अरे हमने चेहरा ठीक से साफ नहीं किया है हम, और चेहरे पर कैसे काले निशान दिख रहे हैं, तो मन भी बड़ा दुखी होता है। और झाई से बहुत आसानी से छुटकारा पा सकते हैं दोस्तों, यदि कंटिन्यू कम से कम पंद्रह दिन तक आप कंटिन्यू इस रेमेडी का इस्तेमाल करेंगे, इस रेमेडी को आप अपनाएंगे। उसके बाद आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों कि आपको झाइयों से छुटकारा मिला या नहीं, झाइयाँ जड़ से समाप्त हुई या नहीं। बहुत ही इफेक्टिव तरीका बता रही हूँ दोस्तों। और वैसे तो झाई होने का कारण मैंने बता दिया, और लेडीज़ में ज़्यादा होती हैं दोस्तों, खासकर मेनोपॉज के बाद भी हो जाती हैं, कई लोगों को प्रेगनेंसी में हो जाती हैं, और कई लोगों को थायराइड की प्रॉब्लम होती है, उन्हें भी झाइयों की परेशानी हो जाती है। और जेंट्स में तो टेन परसेंट ही झाइयाँ देखी जाती हैं, ज़्यादातर लेडीज़ में ही देखी जाती हैं। तो ये पेस्ट हमारा बनकर तैयार हो गया है। किस तरह से अप्लाई करना अभी मैं वीडियो में आगे बताने वाली हूँ। तो ये तो हो गया है ड्राई स्किन के लिए, और जिनकी ऑयली स्किन है दोस्तों उन्हें दही नहीं मिलाना है, दूध भी नहीं मिलाना है दोस्तों। और आपको यहाँ पर लेना है ये पाउडर जिसे मैंने अभी स्टोर करके रखा है डब्बे में, यही बेसन का, गेहूं के आटे का और हल्दी का पाउडर जो हमने बनाया है वह लेना है। साथ में आपको नींबू के रस की कुछ बूंदें, चार से पांच बूंद ही आपको लेमन जूस की इसमें डालना है। कई लोगों को लेमन सूट नहीं करता है चेहरे पर, यदि आपको लेमन सूट नहीं करता है तो आप लेमन को यहाँ पर स्किप भी कर सकते हैं। तो जो ऑयली स्किन वाले हैं दोस्तों उन्हें लेमन डालना है। और बेसन ऐसी चीज़ है दोस्तों, जो हमने यहाँ पर बेसन लिया वो ज़्यादातर सभी तरह के स्किन वालों को सूट होता है, चाहे ऑयली स्किन हो, चाहे ड्राई स्किन हो, चाहे बहुत ज़्यादा सेंसिटिव स्किन हो, सभी के लिए बेसन बेस्ट होता है। परंतु इस बेसन को हमें किस तरह से घोलना आप देख सकते हैं। जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है उन्हें टमाटर के रस से ही घोलना है। एक टमाटर काट लिया है तो पहले मैं आधा टमाटर का रस डाल रही हूँ और फिर इसे मिक्स करूँगी। अगर ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा लगेगा तो मैं वापस आधे टमाटर का रस इसमें डालूंगी। धीरे धीरे करके ही आपको रस को मिलाते जाना है। और नींबू यदि आपको सूट नहीं करता तो आप लेमन स्किप कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया रेमेडी है दोस्तों। टमाटर क्या करता है, नेचुरल ब्लीच का काम करता है, हमारे स्किन में चमक लाता है, हमारे स्किन को टाइट करता है। तो ये घरेलू नुस्खे ज़रूर अपनाएं। बाज़ार में तो तरह तरह की क्रीम आती हैं, तरह तरह की दवाइयाँ आती हैं, परंतु उसके बाद भी झाइयाँ ख़त्म नहीं होती हैं। आप इस रेमेडी को पंद्रह दिन लगातार करके देखें। रोज़ आपको इसे लगाना है, जब भी आपको टाइम है आप लगा कर रखें। दस मिनट पंद्रह मिनट आप इसे लगा के रखें ताकि थोड़ा सा सूख जाए। इसके बाद ठंडे पानी से आप अपने चेहरे को साफ कर सकते हैं। आप देखेंगे चेहरे पर कसाव आएगा, स्किन में कसाव आएगा, चमक आएगी और जो झाइयों का रंग गहरा है वह बिल्कुल ही दूर हो जाएगा। तो पूरा एक टमाटर का रस मैंने इसमें मिक्स कर दिया है दोस्तों। और अब ये जो हमारा पिगमेंटेशन क्रीम बनकर तैयार है, दोनों तरह की क्रीम बताई है मैंने आपको, बेसन के साथ ऑयली स्किन के लिए बताया है मैंने, जिसमें आपको टमाटर का रस डालना है और आप चाहें तो इसमें आधी छोटी चम्मच शहद डाल सकते हैं। शहद से भी हमारे स्किन टाइट होती है और पिगमेंटेशन बहुत तेज़ी से हटता है। परंतु यदि आपके पास इस समय शहद नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इस पाउडर में एक टमाटर का रस ऐड करें और इसे कुछ दिन तक आप ज़रूर लगाएं। तुरंत ही झाइयों से छुटकारा मिलेगा, चेहरे पर चमक आएगी दोस्तों। और आप खुद देखेंगे कि अरे वाह, हमारे चेहरे पे जो काले दाग थे, मुहासे के, कट्टे के निशान थे, या कई लोगों को कोई निशान पड़ जाता, वो निशान भी दूर हो जाएगा। तो मेरी बेटी आपको इसे अप्लाई करने का तरीका बता रही है। ये देखिए, इस तरह से हाथों में लेना है और जहाँ जहाँ झाइयाँ हैं वहाँ पर आपको थोड़ा ज़्यादा मात्रा में अप्लाई करना है और पंद्रह मिनट सूखने दें। जब भी इस क्रीम को लगाएँ दोस्तों, इस होम रेमेडी को लगाएं, चेहरा आपका बिल्कुल साफ होना चाहिए। चेहरे को पहले अच्छी तरह से वॉश कर लें, सूखा पोंछ लें, उसके बाद अप्लाई करें। पंद्रह मिनट तक सूखने दें, उसके बाद ठंडे पानी से हल्का सा रब करते हुए आप इसे निकाल लें। और 100% वर्क करने वाली ये रेमेडी है दोस्तों, झाइयों से छुटकारा मिलेगा। आप खुद देखेंगे दाग धीरे-धीरे हल्के होंगे और बिल्कुल ही धीरे-धीरे झाइयाँ खत्म हो जाएंगी। और चेहरे पर झाइयाँ किसे अच्छी लगती हैं, किसे भी अच्छी नहीं लगती, हमें बड़ा बुरा लगता है और हमारा कॉन्फिडेंस भी खत्म होता है। तो झाइयों से छुटकारा पाने का ये बिल्कुल आयुर्वेदिक तरीका है दोस्तों, आप इसे ज़रूर फॉलो करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ मेरे चैनल tips Theatre को सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट जरूर करें इन्फॉर्मेशन कैसी लगी। Thank you.